हाई गाईज गुलिविनिंग और वोकुम बैक टू माई चैनल आज मैं आप लोगे साथ एक प्रॉपर स्किन केर पर टीनेजर शेयर करने वाली को तो जलो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले मैंने आप अल्रेडी फेस को क्लीन कर लिया है एंड उसके लिए मैंने आज यूज किया है गुडवाइब्स की कॉफी फेस वाश यह आपकी फेस को अची तरीके से क्लीन तो करता है साथे साथ नारिश्मेंट भी प्रोवाइट करता है और बिल्कुल भी आपकी इसको ड्राइ आउट नहीं करता है तो टीनेजर्स के लिए एक दम पॉफेक्ट है दिन स्क्रब के लिए आप गुडवाइब्स की गोल ब्राइटनिंग जल स्क्रब को यूज कर सकते हो इसकी पार्टिकल्स बिल्कुल भी हाश नहीं लगता है दिन इंस्टेड ऑफ टोनर आपके अगर एज 14-15 है तो आप एक फेस मिस्ट यूज कर सकते हो और डेफिनिटल उसके लिए में गुडवाइब्स की निरोली फेस मिस्ट आप लोगो को सजिस्ट करोंगे एक रिफ्रेशिंग सा फील आपको ये देगा अगर आप 17-18 या पी 90 हो तो आप डेफिनिटली यूज कर सकते हो और उसके लिए मेरे पास कुछ पर्टिकुलर ऑप्शन है लाइक जो फर्स्ट ऑप्शन है वो है ये बायोटिक का बायो क्यूकंबर टोनर यूनों बहुत सारे टीनेजर की आपनी प्रोन स्केन होते तो उनके लिए ये काफी ज्यादा हेल्फुल है और अ अब सीरम की ज्यादा तर आप बहुत सारे सीरम मत यूज करो ये हाईलिरोनिक अचिड वाला सीरम है आप डेफिनेटली इसे यूज कर सकते हो ये कोई भी साइड एफेक्स आपको नहीं देगा इसका जो काम है वो है आपकी पेस में जो मॉश्चर में जो मॉश्चर में जो जो एक ट्रांस्फोरमेशन आपकी स्किन में वाप देख सकोगे तो आप इसे यूज कर सकते हो और मॉश्चर को लॉक करने के लिए एक क्रीम होना जरूरी है और मैं सजेस्ट करूंगी गुडवाइब्स की ये सैफ्रन नारिशिंग बेग क्रीम ऐसी कोई बात नहीं है कि आप इसे भी आराम से यूज कर सकते हो कोई भी साइफेक्ट नहीं देगा और इसमें सैफ्रन होने के कारण यह आपकी स्किन को लाइक हिल्दी तरीके से ब्राइट करेगा बहुत सारे तीनेजर को इस टाइम पर प्रॉब्लम होती है अपनी कंप्रेक्शन को लेके तो उनक इस टाइम पर बनीला है और इस इस माइ अल्टिमेट फेवरेट यह यही पर ही खतम होता है टीनेजर की स्किन केर बस इस ही कुछ स्टेप्स को फॉलो करते हुए आप पा सकते हो हेल्दी ग्लोईंग स्किन और या गाइस तास इट पर तोड़ी इस वीडियो में आप लोग